हेलो स्टुएंट्स गुड मॉर्निंग वेलकम टू अवर क्लास एस टेक्निक में क्यों माइड साथ और आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एस टेक्निक पर कल तक अपने बाइनोमियल थियोरम में ग्रेटेस्ट फाइंद कर लिया था ठीक है और आज अ साथ से आठ नंबर का आता है ऊवर कॉंप्लेक्स नंबर के साथ ही कथृप संग्या क्या होती है बात तो देखो नंबना मिपड़े है कि मैं तो आपके जो होते हैं वैसे बिलकुल जीक हुआ रहो से तो नंबर होते हैं तो गहीं थे ने परन शुंसर नंबर उन से लेक्ट साथे हैं और फिर आंगे-बढ़े तो अपनाuhan के बहुते हैं रेसनल डेसनल आ गया इंटीजर सा गये लिए परने पर देख और अब जब आपन यहां आए है तो अपनको एक और नई चीज मिलगे यह तो इसको बोलते हैं अफ़क्ष नंबर कॉंपलेक्स नंबर कॉंपलेक्स नंबर हुल क्या है रियल नंबर प्लास इमेजनरी नंबर मतलब वास्त्विक संख्या प्लास कालपनिक संख्या कालपनिक संख्या इन दौनों का सम जो होता है वो किसके बरावर होता है सम्मिस्त्र संख्या के बरावर बस समझ में आई की नहीं आई बिलकुल सुरू से कर रहे हैं पहला टॉपिक है आज यह चीज सब बाकिफ है सबी लोगह में रियल नंबर जानते हैं 01234569891011 फ्रीक है रियल नंबर में आपके क्या क्या आते हैं रियल नंबर जो है इनमें आते हैं आपके in teaser क्या आते हैं बस आपका real number होना चाहिए मतलब ना तो भिन्नात्मक संक्या होनी चाहिए ना ही point वाला number होना चाहिए real number clear बात चीक है imaginary number क्या होता है तो कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि root के अंदर आपकी negative value आ जाती है है आजाती है कि नहीं आ जाती है रूट के अंदर जो आपकी negative value आती है suppose that की root के अंदर आया माइनस वन तो root minus one की value क्या होती है ठीक है इट इस इमेजनरी इडिजनरी नमबर यह आपका एक कालपने तो इसे हम आई से trenode करते है की value कितनी होते है root minus clear की आई को हम बोलते क्यां है आई ओं वोलते हैं ऐगाल दिखे हो एके इसको आई को क्या बोलते हैं आयोता है ऐसको प्रिजन करता है एक इमज्री नंबर को और आई की वेल्यू कितनी होती अन्डर रूट के अंदर माइनस बन इस प्रकास से गर थोड़ा सा आगे बढ़े हम तो आई एस्क्वाइर की वेल्यू कितनी होगी आई की वेल्य मतलब अंडर रूड माइनस बखर अगर अगर तो आपका आ जाएगा पताओ नहीं अ जिसको के लिए नहाओ वहीं तुरंत पूंच लेना एक अच्छा और आगे बड़े अगर सब्सक्राइब बता है तो क्या होगी तो यह देखो कितनी होगी माइनस बनाएगा माइनस 1 का रूड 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 माइनस 1 यह भी आपका रूड का मल्टिप्ला है रूड कैंसल माइनस 1 रूड का मल्टिप्ला है रूड कैंसल माइनस 1 रूड का मल्टिप्ला है रूड कैंसल माइ On-I-Q की value root-1 तिर माइनस माइनस मॉन या इसको हम ऐसे भी लग सकते हैं माइनस-I I-Q की value माइनस-I ठीक है आई की power 4 की value कितनी होती है प्लस-1 ठीक है ऐसे अपन-I-Q की power 5 की value निकाले तो यह कितनी होती है यह positive आई होती है क्यों होती है चोंकि-ाइकी power 4 into I की power 5 को लेखेंगे अपन आई की पावर 4 multiply by आई तो आई की पावर 4 की वेल्यू 1 1 इंटू आई इक्वल टू नहीं आया आगया ना इस प्रकार से अपन और भी वेल्यू क्या करते जाएंगे निकालते जाएंगे जहां तक वह पूंचाएंगे वहाता जैसे हम आप से कहें कि आई की पावर 62 की वैल्यू बताओ कितनी बताओ आई की पावर 62 की वैल्यू बताओ विए देखो हम क्या लेक सकते हैं से आई स्क्वाइर की पावर 31 नहीं लेक सकते बिलकुल लेक सकते आई स्क्वाइर की वैल्यू माइनस वन की पावर 31 अब माइनस वन की पावर अगर पॉस्ट की पावर 127 की वैल्यु बताओ कितनी होगी ध्युक्त हो इत्ता पावर लिख दिया करो सीधा ठीक है आई स्क्यार की पावर किता होगा टू सिक्स आट वैल्व और कि वाए जितो डिवाइडी नहीं हो रहा है तो टू सेट्टे वार हो रहा हुटत वार को फूसेग साट्वैल फिर बचा सेवेंड तू ठीजा शिक्स बचा वन नहीं लिख सकते ऐसे आई स्क्वाइर की पावर 63 इंटू आई मतलब देखो तू इंटू 63 करेंगे तो आएगा आपका 126 और एक और आई यह तो प्लस वन कर दो कित्ता आ गया कोई दिकत नहीं अब जे देखो स्क्वाइर की पावर क्या है और नमबर मतलब माइनस वन की पा है ऐसा जिसे नहीं आया हो सबको पक्का एक और निकालो जल्दी से तुम लोगा है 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 देखो आई की पावर आई की पावर 128 ठीक है तो इसे देखो क्या लेखेंगे अपन आई स्क्वाइर की पावर 64 आई स्क्वाइर की वेल्यू माइनस वन माइनस वन की पावर इवन नमबर इवन नमबर तो अंसर प्लस वन ठीक और अगर यह बोलें है कि आई की पावर 131 ठीक तो 131 तो देखो क्या होगा आई स्क्वाइर की पावर two six the twenty five the 100 do one thirty हो गया और इटू आई हो गया हो गया की नहीं हो गया थीक तो देखो आई स्क्वाइर की पावर माइनस सिक्ष्टी वन तो माइनस वन की पावर सिक्ष्टी वन इन्टू आई ठीक है माइनस बन की पावर और नमबर तो माइनस और आई का आई कि बताओ कोई ऐसा जिसे आई की वैल्यू निकालने नहीं आई हो कि आई की पाबर कित्ती भी हो स्कॉायर की पाबर तोड़ो ठीक है या तो अले स्कॉयर बनेगा मतलब स्कॉयर की पाबर पूरी जाएगी और नहीं जाएगी तो चितने बार जाएगी एक साथ में आई बचेगा बस प्लियर पतका कॉन्फीडेंस नहीं दिकरा चाहरे पे भईया देखो आई की पाबर 513 तो देखो क्या करना है अपन को आई स्कॉयर का तू से डिवाइड करो इसको तू टू जा नाई तू टू जा फूर बन तू फाइब जा टैन वन तू सिक्जा ट्वैल वन बचा तू का भाग किया 513 में दो दूनी 4 माइनस 1 ग्यारा दो पंचे 10 माइनस 1 तेरा दो इचके 12 माइनस 1 जितने बार गया वो पाबर में लख दिएंगी कित्ता बचा एक बचा तो एक आई लेख दो अब आई स्क्वाइर की वैल्यू माइनस 1 की पाबर 256 और आई अब आई की पाबर कैसा नंबर इवेन नंबर इवेन नंबर तो फ्लस ठीक है फ्लस वन होगा और आई की नहीं आया अब आगया सबको भाग करके दिखाया तो आगया तो यह होते हैं जो आई जिसमें आता है वो आपका क्या होता है इमेजनरी नंबर तो लेट दियारा टू नंबर ए एंड बी माना की दो नंबर है आपके कौन-कौन से ए और बी जिसमें ए आपका क्या है वास्त्विक नंबर है और बी जो है वो आपका काल्पनिक नंबर है यह आपका रियल है और भी आपका इमेजनरी है तो कॉंप्लेक्स नंबर को हम अगर जैड से सो करें तो जैड एक्वाल टू होगा किसी को नहीं है ना पका आगया तो यह आपका जैड क्या होगा एक जैड आपका एक कॉंप्लेक्स नंबर होगा जैड आपका क्या होगा एक कॉंप्लेक्स नंबर होगा और complex number में a जो है वो कैसा है आपका real है और i b जो है वो कौन सा part होगा आपका imaginary part होगा clear अब a आपका कोई भी number हो सकता है plus में या minus में वो effect नहीं करेगा ठीक है 0 भी हो सकता अगर हम ऐसे लेखते है 0 plus 3i तो यह भी आपका imaginary number है clear ओके तो जब भी अपन imaginary number की comparison करेंगे तो किस से करेंगे a plus ib से करेंगे ठीक है जिसमें a आपका imaginary number होगा और भी आपका एक culprit number होगा clear यहां तक आ गया अब बात करते हैं conjugate of complex number कॉंप्लेक्स नंबर कॉंप्लेक्स नंबर का conjugate क्या होता है हिंदी में बोलते हैं इसे कि सम्मिस्र संख्या का सम्मिस्र संख्या का कॉंजूगेट को हिंदी में जा गयते हैं नहीं यह गात्मक वहुला है नहीं है है कॉंजूगेट है बतलाब कि फाल्टू की बात है बोली फिर गुस्सा आता फिर हम चिला देते पिर हम अभी अच्छी खासी सुना देंगे कि संख्या का संख्या का संख्या का संख्या कैसे निकाला जाता है तो एक्जाम्पल के लिए अपन ले लेते हैं सपोर्च करो कि जैड एककॉल टू आपका है ए प्लस आईबी ञेक जैड एक क्कॉल टू चुल का होता है ए प्लस आईबी कोंपलेक्स नमबर है इसका हम आप से साहियों की बता हो यह का साइड यह क्या हो जाएगा जैड बार ये हो जाएगा यहांपर जो इमेजनरी टर्म है यह लंबर चेंज नहीं होता है यह लबर वहीं रहेगा नहीं आया जैसे हम आपसे कहें चीज एक्वल टू आपका है टू माइनस तरी आई हम इसका कहें कॉंजूगेट क्या होगा तो कॉंजूगेट इसका क्या होगा तू इमेजरी नंबर रियल नंबर चेंज नहीं होगा इमेजरी नंबर का साइन क्या है माइनस है ना तो यह प्लस हो जाएगा बस नहीं आया क्लियर जैसे हमने आपसे कहा कि जैड इस एक्वल टू टू अपॉन अंडर रूट 3 माइनस त्री अपॉन रूट 3 आई कि इसका यह number क्या होगा conjugate इसका साइयोगमी क्या होगा तो रियल लंबर चेंज नहीं होगा ठीक है जो माइनस है उसकी जगाए पर प्लस आ जाएगा ठीए पॉण रूट थी बता गॉट्विट समझ में आया लिए है किसी को conjugate में दिक्कत किसी को conjugate निखालने में कोई दिक्कत नहीं ना आ गया किलियर एक नंबर में कई बार कॉस्चन आ जाता है जो आपके फेपर आएगा फेपर का पैटर्ण पता है पहले कॉस्चन में आएंगे बारा कॉस्चन उनमें से कोई दस करने पड़ेंगे सारे एक एक नंबर के तो उसमें एक नंबर में आपसे कॉन्जूगेट मूश सकते हैं तो दो चीजां सीखी अपनने जाता है तो अब यहां पैंकर आगे बढ़ेंगे यहां पर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना सिखते हैं कि आपको एक कोई कॉइखक्वम न दिया गया है और आपसे कहेंगा को ए प्लस आई बी के रूप में व्यक्त कीजिए ठीक को यह कुश्चन नंबर दिया और इमेजनेट नंबर देंगे और उसको बोलेंगे इसको ए प्लस आई बी के रूप में फॉर्म कीजिए ठीक है इसको ए प्लस आई बी के फॉर्म में चेंज कीजिए ठीक है क्वेश्चन कैसे आएगा देखो सपोस्ट करो कि यह क्वेश्चन हमने आपको दिया तू प्लस थीरी आई अपॉन कि धिरी माइनस आई इंटू कि टू प्लस तू आई ठीक है ध्यान से समझना मिलकुल को को ए प्लस आई बी के रूप में व्यक्त कीजिए ठीक है बहुत बार ऐसे कॉश्चन आते हैं बहुत बार लगबग हर बार ठीक है के फार्म में व्यक्त कीजिए इसको अपउन और इस फॉम में क्या करना है अभी तो नहीं कर पाएंगे प्लस थीरी आ swings क्वाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइ चाहिए यह और नॉर्मल नंबर चाहिए आइस्कुार आए आ ऐ क्यू आए कोई भी आ यह तो यह जाएगा सिक्स फॉराइ माईनसट टू इंटू इस्कार की वैल्लू माइनस दू प्लस थीन आइ अपोन शेक्स प्लस फॉर आए प्लस कूस प्लस कि ऐगा माइनसटर फाल मिल अब तू प्लस थ्री आई अपॉन एट प्लस चार वार आई है नहीं आया है यह यहां तक कोई ऐसा जिसे अभी पल्ले नहीं पड़ा हो यह बात शेधन दो वाट चार आई का चार आई अब जिसने कॉमन लिया कलत पल्डिया कोमन अगर लेना हो तो ले लो यहसे नहीं कि बिलकुल गलत हो जाएगा अब जब आपको ऐसे फॉर्म मिल जाए जब इस ट्राइब का कॉश्चन आएगा एप्लस आई वी का तो कहीं नहीं जाकि आपको इस फॉर्म में पॉस्चन अब फर्मेई करन एक और में क्या करेंगे हर अपका किया करएंगे हालेंगें अपन हरका परि मेंई करने । इंडी में इंगलेश में और रेसलाइज इस रेसलाइज क्या बोलते हैं इसलाइज और रेसलाइज डेनोमिनेटर डेनोमिनेटर को रेसलाइज करने पर तो डेनोमिनेटर एट प्लस फोर आई है एट प्लस फोर आई का कॉंजुगेट क्या होगा बतो एट प्लस फोर आई का कॉंजुगेट क्या होगा हाँ एट माइनस चार आई अपॉन एट माइनस पोर आई उपर नीचे मल्टिप्लाइज करना आ जाएगा करो 8 का 2 में करेंगे 16 फिर 8 का 3 में करेंगे प्लस का 24 आई फिर माइनस 4 का 2 में करेंगे तो माइनस का 8 आई और माइनस प्लस माइनस 4 3 जा 12 आई स्क्वार बताओ किसे नहीं आया ठीक और नीचे देखो A प्लस B A माइनस क्या होता है a plus b into a minus b a square minus b square होता तो 8 8 मतलब 8 का square minus 4 i का नहीं आया पक्का थे तो देखो जे हो गया 16 प्लस ये 16 i minus 12 into i square की value minus 1 upon 8 का square 64 minus 4 का square 16 i का square i square ठीक तो यह हो जाएगा आपका 16 प्लस का 12 प्लस का 16 i upon 64 प्लस का 16 माइनस का 16 into i square की value minus 1 तो यह क्या हो जाएगा आपका 28 28 प्लस 16 i upon 64 plus 16 तो यह हो जाएगा बात नहीं है त्वेंटी एट प्लस 16 i upon 64 10 617 और एक आठ अब अलग अलग कर दो ठीक है यहां आने के बाद क्या कर देंगे जैसे नीचे नंबर आएगा इसको कर दो separate separate में 28 upon 80 plus 16 upon 80 i 2 से गया 14 दो से गया 40 दो से गया साथ दो से गया दो इधराम दराम कट गया ठीक है 16 एकम 16 16 बंचे 80 बचा 7 upon 20 प्लस 1 upon 5 i और यही आपका a plus i b का form है की नहीं है देखो a b आया clear यह आता है आपका दो नंबर में question ठीक है आया नेकालना की नहीं आया ठीक है simple है इतने से ज़्यादा चोटा नहीं होगा आपको यह सुविदा के लिए हमें क्ले लें कि माता है और बहुत जल्दी आते हैं बोड़ को माता है जाड़ने वाला आया तो जाड़ने वाले को आने लगी तो बिना जाड़े भग्या ठीक है आगया ए प्लस आई वी के फॉर्म में चेंज करना की नहीं आया ठीक है यह आपका अच्छे question है ठीक है complex नंबर बहुत आसान है बहुत आसान ठीक है बस बसरते सीखते चलो साथ म साथ में सीखते चलोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी अकेले सीखोगे बहुत दिक्कत नहीं हो गया यह सॉल्व तो करी लोगे अब नोट नहीं करो सॉल्व करना अपने आपसे टाइम इतना नहीं है अगला question करें find the value of question अगला find the value of i plus 1 upon i minus 1 की पावर 200 i plus 1 upon i minus 1 की पावर 200 यही है ना आज यही है question दे दिया solve करो और का हम करेंगे का इसकी value बतानी है find the value of i plus 1 over i minus 1 की पावर 200 ठीक देखो बताए हम की आ रहा है नहीं आ रहा चलो देखो बहुत आसान है अपने क्या कर देंगे i plus 1 upon i minus 1 ठीक है इसकी अभी value तो हम finally कर सकते हमने बोला जब भी आपको ऐसे दिखेगा क्या करना है अपन को ठीक है पर में करण करेंगे करेंगे बताया हमने इससे पहले वाले क्वेश्चन बताया कि जब भी आपको इस टाइब से ओपर भी है नीचे भी है सिंपल नमबर तो उसका क्या कर देंगे अपन पर में करना तो यहां इसका कोजोगे लिए होगा ठीक है दोनों तरीकों से कर सकते हो आप बिलकुल बैस की हम बोल लेना दोनों तरीकों के उसे इसमें थोड़ा कठेल लग रहा है ना बैसे वाला अच्छा देख रहा ठीक है कि i plus one upon i plus one की पावर 200 ठीक अब उपर क्या हो गया आपका i plus one का whole square और नीचे a plus b और a minus b तो i square minus one का square ठीक और की पावर बताओ किसे नहीं आया आ गया अब इसका क्या करेंगे whole square open कर देंगे यह जाएगा i square plus one plus two i upon नीचे i square की value minus one और नीचे minus one ठीक अब यह नहीं क्याना cancel हो जाएगा की पावर 200 ठीक तो जिए देखो ऊपर भी i square की value minus one plus one plus two i upon कि 1 से 1 कैंसल टू से 2 कैंसल ऊपर बचा 200 पावर में यह बचा माइनस आई की पावर अब इसको सॉल्व करना तो सिखाया माइनस वन की पावर 200 इवन नमबर प्लस वन अब क्वेस्चन बचा क्या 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 आई की पावर 200 अब आई की पावर 200 मतला टू से मल्टिप्लाय करेंगे आई स्क्वाइर की पावर 100 आई स्क्वाइर की वैल्यू कित्ती माइनस वन की पावर 100 इवन नमबर इवन नमबर तो पता हो नहीं आया कि किसका फोल तो दिया कि शुरू में आ खुल जाएगा तो बाद में आएगा तो ऐसी फों नहीं आ रहा है अच्छी बात है ना देखो सॉल्यूशन करने का तरीका अपना अपना होता है ठीक ना ऐसा जुरूरी नहीं है आंसर आना चाहिए अपना बस ठीक बाकी किसी और तरीके से करो गया तो दिक्कत है आंसर आगया तो कोई दिक्कत नहीं करो दिल्कुल ऐसे बोल रही हो कि यह हो गया आपका आई प्लस वन अपॉन आई माइनस वन इसका whole square की whole power hundred जो अपनने बाद में किया इनने वो पहले ही कर दिया फिर उपर whole square कोल दो नीचे whole square कोल दो कोई दिक्कत मिं कर सकते हैं आ गया अगला करें सो अगला question करो express 1-2i to power q upon 1 plus i into 2-i into 1-3i in the form of a plus i b हाँ करना है और का घर है यहीं करने हैं यहीं करना है करना हाँ करना है करना है तो करना है नहीं कर दो जी कर दो